जगन्नाथ महतो डरने वाला आदमी है, गिदड़ भाव किसे चिट्ठी से नहीं डरता।
आपको क्या लगता है किसने ये लेटर पहुंचाया होगा? आपके मन में क्या चल रहा है?
देखिए, हमको तो कुछ ही चल ही नहीं रहा है। कुछ मंचलों का जो पत्र पढ़ने से समझ में आया, आपसी स्वाद बिगाड़ने का प्रयास कर रहा है, लेकिन कभी होगा नहीं होने देंगे।
आपको लगता है कि उन्नीस सौ बत्तीस को लेकर हमेशा आप समर्थन में रहे हैं, उसी का खामियाजा है?
आज आज भी हैं, रहेंगे, किसी का ताकत नहीं है जो छू देगा।
अच्छा ये बताइए, किसी को फोन करके बताया एस पी वगैरह को
एस पी को बोले जांच करने, बोकारो एस पी को बोले हैं जांच करने।
बोकारो एस पी?
झारखंड के शिक्षा मंत्री जगन्नाथ महतो को जान से मारने की धमकी मिली है। शिक्षा मंत्री को यह धमकी बेरमो कोयलांचल अंतर्गत भंडारीदा स्थित आवास में स्पीड पोस्ट से पत्र भेज कर दी गई है। हस्तलिखित पत्र में प्रेषक की जगह शिक्षक फॉरवर्ड ग्रुप एसोसिएशन लिखा है। शिक्षा मंत्री ने इस धमकी भरे पत्र के बारे में बोकारो के एस पी चंदन कुमार झा को फोन से सूचना दे दी है। फिलहाल शिक्षा मंत्री रांची स्थित आवास में हैं। वहीं सूचना मिलने के बाद बोकारो एस पी जांच पड़ताल में जुट गए हैं। धमकी भरे पत्र में कहा गया है कि हम सभी शिक्षक हैं जो फॉरवर्ड जाति से आते हैं। पत्र में उन्नीस सौ बत्तीस खतियान बंद करने की मांग करते हुए फॉरवर्ड शिक्षकों का कल्याण करने की मांग की गई है। साथ ही राज्य के विभिन्न कॉलेजों का नाम दिया गया है जिसमें इस ग्रुप के शिक्षक पदस्थापित हैं। इसमें C N I college Ramgarh, R V S college Chas, Jain college, Bokaro महिला कॉलेज, बाघमारा कॉलेज सहित अन्य के नाम शामिल हैं। शिक्षा मंत्री ने बताया कि दो दिन पूर्व भी एक पत्र स्पीड पोस्ट के माध्यम से मिला था। बताते चलें कि स्वास्थ्य संबंधित रूटीन चेकअप के लिए शिक्षा मंत्री चेन्नई गए हुए थे। वहां से नौ दिसंबर को लौटकर रांची स्थित आवास में रह रहे हैं। चेन्नई से लौटने के बाद एक बार भी वह भंडारीदा स्थित आवास नहीं आए। इस संबंध में रात करीब साढ़े ग्यारह बजे एस पी चंदन झा को दो बार फोन कर बयान लेने का प्रयास किया गया, लेकिन उन्होंने फोन रिसीव नहीं किया।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।